सब बीमारियां दी इको द्वाई पूरण आराम अते सोख वह ग्रू दे नाम नाल सब बीमारियां नू हटालें वास्ते सिरी ग्रू ग्रंद साहब जी वेच बाउत सारे शब्द मौजूद ने पर क्योंके असी कदे उना नू वर्थ के नहीं विख्या जिस करके उना शब्दान दा नतीजा कदे वी साड़े तजर्बे विच नहीं आया होन आव कुझ शब्दान दी विचार करिये सिरी ग्रू अर्जन देव जी दा एक शब्द है ताती वाव ना लग गई पार ब्रम शरनाई चौगिर्द हमारे रामकार दुख लगए ना पाई सद्गुर पूरा पेटिया जिन बंत बनाई राम नाम ओखद दिया एका लिव लाई रहाओ राख लिए तिन रखन हार सब व्याद मिटाई कवनान का किरपा भई प्रभपए सहाई इस शब्द दा निचोड ए है के नाम नाल सब बीमारियां हट जांदिया ने पर नाम नू समझना ए सचमुच बड़ी मेनत वाला का में इस शब्द विच नाम दे कुझ पाव इस तरह वर्नन कीते गया ने पहला के वाई गरूदी शर्ण विच आओ शर्ण विच आओन दा मतलब कम्प्लीटली सरंडर करदेणा आपने आप नू वाई गरूजी दे सानमोख समरपन करदेणा पाव वाई गरूजी दा पूरण हुकमी बच्चा बाण जाणा एक बच्चे वांग पिता दियुंगल फड़ओ आपनी चत्राई नू छड़ द्यो निरा हाथ जोड के मथा टेकन आल शर्ण वेच नहीं आई दा सगों अंद्रों मन दी अवस्था बदलनी जरूरी है दूसरा पाव के वाई गरू सरव्यापक हर वेले हर थांते मौजूद वेखो ते दुखन नास करनवाली शक्ती समझो तीसरा पाव के राम नाम कोई ही चीज है जिसनू अवस्थी जन्दवाई समझो होर किसे शैदा सहारा अपने मन विचों कड़ दियो अखीर रहाओतों मगरों ए नतीजा कड़ देता है कि सब बीमारियां हट गईयाने परे वाई गरू जी दी सिर्फ मेहर बानी है साड़ी कोशिश जान तजवीजां दा नतीजा नहीं सिरी गुरु ग्रंद साहिब जी दा फैसला ते असी वेख लिया पर साड़ा हारवेले शक करनवाड़ा मान अपनी अकल ते तजर्बे कोणों पुछन लग पैंदे पड़ा दसो है ठीक है जे अकल ते तजर्बा सान्नू ए आखे ए नहीं हो सकदा ता साचमुच साड़ा मन पूरन तोर ते गल मन लेंदे हाँ नाम जपन आड़ मेरे रोग दूर नहीं हो सकदे इस मननों तसली दे नवास ते अकल ते तजर्बे दी सोच असी विखन लग गयां बे कितों तक पाउंच दे हैं खोज करनवाडी गाले है के वाईगरू दी शक्ती दा इस सरीर नाल किनना को सम्मन्द है सोचो वो केड़ी शक्ती है जैसने पाणी दियां बूंदा नू माँ दे गर्ब वेच मास दे लोथड़े दी शक्ल वेच बदलिया फिर उस विच्चों सेर लत्ता बामा बन्नियां शुरू ओईया फिर हडियां बर की सक्त चीज बन गई वालां बर की पतली ते नरम चीज भी बन गई आंदरां ते नाडा में बनायां गईयां अक्खा में बनियां फिर उस विच्च जान पई इस सारे कोज विच्च माता दा ते कोई हिसा नहीं ना ही डॉक्टरां दी मददी लोड है बढ़के एक छुपी होई शक्ती आपे ही सारा कम कर रही है इस सारे स्रीर दे बनाण विच्च एकोश शक्ती कम कर रही सी जिसनू इन्सानी मददी लोड नहीं इस तो से दोया के मनुख दे सरीर बनन विच्च ते जान पैन विच्च सिर्फ ते सिर्फ वाईगरुतों इलावा हो र किसे दाहत नहींगा इस से तरह बच्चे नू पालन वास्ते माँ दे सरीर वेच दुद पैदा हो जान्द है ते जदों बच्चा आपे कुछ खान पीन जोगा हो जाए तो दुद बंद हो जान्द है बच्चे दे दंद वेले सेर निकल देन वड़ाओ के आपे ही वेले सेर दाड़ी आ जान दिये ए सारा कामवी वाय गुरू दी छुपी होई शक्ती ही कर दिये बच्चे नू जिवें जिवें होश आउंदी है पाव वड़ा होंदा जान्द है ता ए आपने जम्मन अथे आपने पलन दे सारे कारण नू बिलकुल पुल जान्द है दूसरे लफजां वेचे हुन वाय गुरू नू गैर हाजर आ ते दूर दी चीज समझ दे ते अपने आपनू हर चीज दा करता समझ दे दुनिया वेचे पैदा हुई याँ चीजां दा सहारा लेके उननों दूआई दी शकल वेचे ले आके ते आप डक्टर बणके सरीर नू ठीक रखन ते बीमारियां हटाउन दी कोशिश कर दा है पर तजर्वे नाल समझ आ जान दी है के हर दूआई सानू सेत नहीं दे सक दी अरोगता बड़ी उची चीज है यह ते एक आत्मिक वस्तू है जो सच खंड विच्चों मिल दी है दुनिया पार दे सारे स्याने डॉक्टर बड़ी कठी होके ते सब तों चंगियां द्वाईयां वर्थ के भी किसे वड़े तों वड़े बादशादी बीमारी नों भी नहीं हटा सक दे ते उस दी जान नहीं बचा सक दे पाव चंगी सेत अरोगता ते उमर दुमें चीजां द्वाईयां ते खुराक दी हादतों उचियाने अते इंसानी अगल ते तजर्बेतों बार ने हजरत इसा दे बारे विच ए बाउत मशूर है कियो नाने अपनी आत्मिक शक्ती नाल हार शैर ते पेंड विच बीमारानों राजी करन ते मुर्दयानों जिवालन दा कामवई बाउत हादता क कीता सेखित आस विच भी गुरू साहबान दे पास कोड़ दूर करन मुर्दयनों जिवादेन जा होर बीमारियां आत्मिक शक्ती नाल हटादेन दियां बाउत सारियां मिसाला मौजूद ने आत्म साइंस ने खोज करके इस आत्मिक शक्ती नो एक वर्तमान नुस्खा समझाउन दी कोशिश कीती है जो हर एक दी समझ विच आ जाएगा आओ इस नुस्खे नो त्यान नर समझिए आओ उस शब्दनों दुबारा पढ़िये जेडा असी शुरू विच पढ़िया सी गुरुजी आखदेने ताती वाओ ना लगई पार ब्रम शर्णाई चावगिर्द हमारे रामकार दुख लगए ना पाई सत्गुर्पूरा पेटिया जेन बनत बनाई राम नाम ओखद दिया एका लिवलाई रहाओ राख लिये तिन रखनहार सब ब्याद मिटाई कहो नानक किरपा पई प्रभपई सहाई आओ होन एक गल होर समझ लएए अखिये मान तुँ जोत सरूप है अपना मूल पचान मान हरजी तेरा नाड है गुर्मती रंग मान आतम साइंस एना शबदां दे पावानों होन असली सूरत विच पेश कर दे ते आनाल समझ लओ तुसीं सिर्फ ते सिर्फ एक सरीर नहीं बढ़के जोत हो ते इस सरीर विच वाहिरूदा परकाश है शरीर तो अड़े रहन वाड़ा कार है इस विच आपनी कोई जान बिलकुल नहीं ते नाहीं कोई हिल जोल है इसनों बीमारी वी आ सक दिये ते ए नास वी हो सक दै जोत कदे ना मरन वाली अथे सिर्फ वय गुरूदे सहारे ते कायम रहन वाली चीज है अते हर तरह संपूरण है इसनों कोई बीमारी जान थोड़ नहीं हो दी नाहीं कोई रोग जान संताप आ सक दै जदों तुसी इस जोत नों अपने अंदर हाजर वेखोगे ना शरीर रोशन हो जाएगा ते पूरी अरोगता वेच ते आनांद वेच काम करना शुरू कर देवेगा शरीर क्योंके बेजान है इस वास्ते बीमारी जेड़ी इस दे उत्ते परगट हंदी जाप दिये ओवी बेजान है शरीर ते बीमारी दों में पास देने के इना वेच जान है पर असल वेच इना वेच कोई जान नहीं तुसी जोत हो ते तो अड़ी स्रीर उते हकूमत है स्रीर दी तो अड़े उते हकूमत नहीं तुसी स्रीर तो बिलकुल वक्ष रहो जेकर विमारी स्रीर उते परगट होवे वी ताम विमारी दी पीड जां बेचैनी तो अड़े तक नहीं पहुंच सकती परे ताओं होएगा जदों तुसी अभ्यास करके अपने आपनों जोत दे रूप विच शरीर तों वक्ष वेखोगे जदों तुसी इस तरह करोगे बीमारी गायब हो जावेगी ए नुस्खा रोज पड़ो ते स्रीर ते वर्तो वर्तनवेले बिल्कुल चुपचाप थां ते बैठो ते वेखो के वैगरुदा नूर मेरे आले द्वाले है ते उस नूर दी याँ ब्यंत जोतां विचों मैं वी एक जोतां वेखो के उस दे नूर विच सब हनेरे बीमारी थोड फिकर दूर हो गयने ते सेत दौलत ते मन दी शांती सब चीजां आपे मिल रही आने हाँ एक गलगा प्रहेज जरूर रखो कदे पाप ना करो आओ एक उधारन समझिए जदों कार तुर दिये ना लगदे के इंदे विच जाने कदे दौड दिये फिर कदे हौडी तुर दिये कदे आवाज दिये कदे रुक जान दिये फिर तुर पें दिये हेड लाइट इस दियां अक्षा वांग काम कर दियाने इस सारियां गल्लां दे हुंद्याओं आवी एक अलपकी है के इंदे वेच कोई जान नहीं ते नाई इस वेच हिलन जुलन दी शक्ती है इस कार दी जान ताँ ओ आदमी हैं जिसने इसनों बनाया है इस दी मुरम्मत करदे ते खुराक पाव पेट्रोल जान तेल आद दिन दे ते अपनी मर्जी मुझब चलां दे इह हाड़ सरीर दे होन एक अल समझ लेनी चाहिए दिये पामे सानों लगदे के इदे वेच जान है पर असल वेच इन दे वेच कोई जान नहीं इस दी जान ते जोत हैं जेड़ी कदे नहीं भर दी ते हर तरह नाल संपूरण है नुस्खा ते एह हुए पर अभ्यास नाल सुर्ती उची करके एह नुस्खा आत्मिक शक्ती पैदा करेगा जिस नाल बीमारी जल्दी हट जावेगी थोड़ा अभ्यास करन नाल बीमारी हट देयां कुछ वक्त लगएगा शिरी गुरु गरंत साहिब जी नुस्ख सम्झ के पढ़ना बाउत जरूरी है वाई गुरु दे नाम नाल बीमारीयां दा इलाज करना सिर्फ किते एमें पढ़के जां सुणके दिल खुश करन वाली गल नहीं पाई ए ते सोड़ा आने सच हंडर्ड परसेंट हर एक बीमारीयां दूर करन दा एक पूरा फार्मूल है गुरु जी ने बाणी विच आखिया ना ए बुड़ा ना एह बल्ला ना इस दूख नहीं जम जाला इस अवस्था विच ना बुड़े ते ना बालक बढ़के हर वेले ज्वणनी दी अवस्था सरीर ते रहेगी इस अवस्था विच साड़ा सरीर बीमारियां तो अजाद रवेगा बीमारी आउन दा डर्वी बिलकुन खतम हो जाएगा बीमारी नो निर्बल बे जान ते ममूली समझना आतम साइंस दा ए पहला असूल है जे डाक्टरी वेच पंच सत साड़ लाके बीमारी दा इलाज करना सिखी दै एवी उसे तरह मेनत नाल अवियास नाल इते वी यसीं इलाज करना सिख लवांगे हाँ सत साड़ नहीं सिर्फ सत महीने विद्यार्थियां वांग दिन रात पड़ो ते फिर मुकाабला करके विखो सब बीमारी दा एको नुस्खा वह गरू दा नाम अत्यत्यान मन ठंडा ला इलाज बीमारी दा पूरा पूरा इलाज ना पैसा खर्च करना पवेगा ते ना कि ते डाक्टरां कोल गेड़े मार के समा खराब करना पवेगा पर शर्त है ए सुनके एमे खुशो के अगे न लंग जाना